Hello everyone, welcome back to another video. I hope all you guys are doing fine. So guys, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं patna law college के बारे में। यहाँ पे मैं बता दूं कि आपका जो है LLM का जो है ENTRANCE डेट का जो आ चुका है आपका, तो इसमें जो है वो ENTRANCE में क्या क्या पूछे जाते हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव कैसे क्वेश्चंस आते हैं, और साथ ही जो है इसमें क्या क्या जो है आपके एडमिशन के बाद जो है वो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। साथ ही इसका जो है पिछले साल का CUT OFF कितना गया था उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आप लोग इसकी तैयारी कर सकते हो। सीटें कितनी हैं, तमाम जो आपके सवाल होंगे इसमें मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। साथ ही जो है patna law college के बारे में कई सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि उसका जो है अपडेट क्यों नहीं आ रहा है, तो उस पर भी थोड़ी बहुत चर्चा करने की कोशिश करेंगे। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। गाइस आज का वीडियो हम लोग शुरू कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे LLM का जो है वो दो साल का कोर्स है patna law college में, एंड I hope आप सभी ने जो है वो अपने एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लिए होंगे। तो वहीं पे जो है वो पैटर्न ऑफ द ENTRANCE इसमें बता दूं कि सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव दोनों दो टाइप के पेपर होते हैं। फिफ्टी मार्क्स जो है वो आपका ऑब्जेक्टिव और फिफ्टी मार्क्स जो है वो आपका सब्जेक्टिव होता है। साथ ही जो है इसमें आप लोग देख रहे हो कि the medium of the entrance shall be Hindi as English, मतलब हिंदी और इंग्लिश में दोनों में दे सकते हो। सो गाइज यहाँ पे जो है वो पेपर वन फिफ्टी मार्क्स का, पेपर टू फिफ्टी मार्क्स का, एक होगा आपका ऑब्जेक्टिव एक होगा सब्जेक्टिव। देखिए ऑब्जेक्टिव में क्या है कि आपका जो आ, कह सकते हो कि आ, हर टॉपिक से जो है वो पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे और नंबर ऑफ टोटल जो होगा क्वेश्चन का वो होगा पचास। जो सब्जेक्ट्स होंगे वो आपके होंगे jurisprudence, constitutional law of India, law of evidence and procedure, law of contract, international law. तो इससे जो है वो आपको पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ में है कि पेपर टू में हम लोग देख रहे हैं सब्जेक्टिव होगा और यहाँ पे जो है वो आपको पांच एरिया से जो है वो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपको जो है हर टॉपिक से जो है वो दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसमें से आपको एक देना होगा, यानी कि फाइव टॉपिक से जो हो गए आपके टेन क्वेश्चन, यानी कि टेन क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन जो है होगा पाँच मार्क्स का होगा। ठीक है, इसमें हम लोग को देखने को मिलेगा फैमिली लॉ से, environmental law, law of torts, intellectual property जैसे कि कॉपीराइट एक्ट और पेटेंट लॉ, और साथ ही एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। अगर आप CLAT को टारगेट कर रहे हैं तो आप इसकी तैयारी Unacademy पे कर सकते हैं, जहां आपको दो सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेंगे, प्लस एंड आइकॉनिक। Unacademy की खास बात है कि आप इसमें ना किसी कोर्स और ना ही किसी फैकल्टी को परचेज करते हो। यहाँ पे आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हो जिसमें आपको मिलता है अनलिमिटेड एक्सेस। अनलिमिटेड एक्सेस में क्या है आपका, आप जो है unlimited live interactive classes access कर पाओगे, recorded lecture with unlimited watch time, साथ ही जो है वो सारे जो एजुकेटर के नोट्स है उसको एक्सेस कर पाओगे, और साथ ही एवरी फोर्थ सेशन जो है वो डाउट सॉल्विंग सेशन होगा और उसके साथ ही अपडेटेड स्टडी मटेरियल मिलेंगे और प्रैक्टिस मॉक टेस्ट को भी आप लोग एक्सेस कर पाओगे। सारा कोर्स जो है वो स्ट्रक्चर्ड होता है ताकि आप एक सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ाई कर पाएँ। देखिए ये सारे फीचर्स तो आपको प्लस में मिलते ही मिलते हैं, लेकिन आइकॉनिक में जो है वो आपको one and one live mentorship, live doubt solving और raise a hand priority in classes जो है ये सुविधा आइकॉनिक में आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे मेंटर सेशन है जिसमें आप अपने डाउट सॉल्व कर पाओगे। थ्री मंथ्स के सब्सक्रिप्शन में एटीन सेशन, सिक्स मंथ में थर्टी सिक्स, ट्वेल्व मंथ्स में सेवेंटी टू और ट्वेंटी फोर मंथ में वन फोर्टी फोर सेशन आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पे प्लस एंड आइकॉनिक आपको सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप मेरा कोड AKR101 यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे CLAT 2022 के लिए थ्री मंथ्स का बैच है जिसकी शुरुआत 9 फरवरी से होगी। यहाँ पे NLSIU टॉपर्स के द्वारा जो है वो बैच है जिसकी शुरुआत 12 फरवरी से होगी, थ्री मंथ्स का बैच है। वहीं CLAT 2023 को टारगेट कर रहे हैं तो जिसकी बैच की शुरुआत 9 फरवरी से होगी। देखिए अनलिमिटेड बैच है एमसेट के लिए 2022 का, सिक्स मंथ्स का बैच है, 11 फरवरी से शुरुआत होगी। फरवरी दोपहर दो बजे जो है वो Championship Test होगा। वहीं आपका 6 और 8 फरवरी को टॉपर्स टॉक है एनएलएसआईयू टॉपर्स के द्वारा। पाँच और छः फरवरी को शाम सात बजे है लीगल रीजनिंग टेस्ट। वहीं साढ़े सात बजे जो है वो आपका current affairs and GK test होगा। वेल गाइज, अब इस जो है इसमें हम लोग बात करेंगे कि आपका जो है वो CUT OFF के बारे में कितना जो है वो CUT OFF किया था। साथ ही मैं बता दूं कि इसमें नंबर ऑफ SEATS के बारे में बारे में बात बारे में मैंने कहा था, तो यहाँ पे नंबर ऑफ जो SEATS है वो ट्वेंटी ही SEATS है। तो आप लोग यहाँ पे देखो कि काफ़ी कम सीट है यहाँ पे एज़ कंपेयर टू मतलब ऑफकोर्स LLM में जो है वो सीटें जो है वो कम होती हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंगली जो है वो तैयारी कर सकते हो। और आपका जो है वो एक मार्क्स मैं बता दूंगा कि इसमें जो है वो आपका मार्क्स होना चाहिए, क्योंकि सीटें कम है और CUT OFF जो है वो हाई जाता है। चलिए यहाँ पे CUT OFF देख लेते हैं, 2020 और 21 का है। इसमें आप लोग देखो कि कंबाइंड यूआर है, that means कि दो CUT OFF आपको देखने को मिलेंगे। एक तो कंबाइंड होगा जिसमें अदर यूनिवर्सिटी भी होंगे और पटना यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भी होंगे, साथ ही जो है वो पटना यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स होंगे तो उनके लिए अलग CUT OFF देख, देखने को मिल रहा है। देखिए कंबाइंड यूआर में क्या है, यानी कि अनरिजर्व में, तो ये नंबर वन पे जो है वो पीयू के स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पे 77 आया है और लास्ट जो है वो चार स्टूडेंट्स का हुआ है, इसमें 73 तक गया है। तो देख लीजिए काफ़ी कफ टफ जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो आपको 75 स्कोर करना होगा अगर कंबाइंड में है तो, ठीक है। कंबाइंड ईडब्ल्यूएस में एक ही स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे 72, कंबाइंड ईबीसी में दो स्टूडेंट है 70 और 64, कंबाइंड एससी में एक ही स्टूडेंट का हुआ है 71 पे और कंबाइंड बीसी में जो है वो एक ही स्टूडेंट का हुआ है वो है 67 पे। चलिए यहाँ पे तो ये कंबाइंड में हुआ हमें देखने को मिला, जिसमें कि नौ SEATS हमें देखने को मिली। तो वहाँ पे आगे देख लेते हैं पटना यूनिवर्सिटी अनरिजर्व का, जिसमें कि नंबर एक पे यानी कि यहाँ पे पाँच स्टूडेंट्स का हुआ है 68 से लेकर 64 तक का। तो अपने कैटेगरी वाइज जो है वो आप लोग देखते रहिएगा, उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आप लोग आगे पीछे जो है वो अपना मार्क्स देख सकते हो कि उसके जो है वो अराउंड में गेस कर सकते हो कि उतना जो है वो CUT OFF जाएगा। CUT OFF जो है ऑलमोस्ट सेम ही जाता है, लेकिन वही नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो कितने अप्लाई होते हैं या वो सब जो बातें हैं, तो वही जो मैंने कहा कि आप जो है वो आगे पीछे देख सकते हो नंबर प्लस एंड माइनस करके, उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आपका CUT OFF होगा। पटना यूनिवर्सिटी ईडब्ल्यूएस में एक ही स्टूडेंट का सिक्सटी फोर और पटना यूनिवर्सिटी ईबीसी का दो स्टूडेंट्स है फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव पे, और वो भी जो है वो अगर सेम मार्क्स आया तो देखिए नंबर मतलब ऊपर जो है जिनका ग्रेजुएशन में जो है वो ज़्यादा मार्क्स आया उनको ऊपर रखा गया। तो ग्रेजुएशन के मार्क्स भी अगर आपको काफ़ी मायने रखेंगे अगर आपका मार्क्स जो है वो सेम आ जाता है। तो पटना यूनिवर्सिटी के एससी में जो है वो 59 और 49 पे दो स्टूडेंट्स को लिया गया है। यहाँ पे पटना यूनिवर्सिटी बीसी के एक ही स्टूडेंट्स का हुआ है यहाँ पे 63। तो इस तरह से जो है ये फर्स्ट CUT OFF लिस्ट है, जिसमें कि बता दूं कि और भी जो CUT OFF जो लिस्ट होता है वो कुछ सीटें जो है वो रिजर्व रहती है के थ्रू, या कुछ जो है वो सेकंड लिस्ट भी आती है तो बहुत ही कम लिस्ट आता है। तो मतलब समझिए कि फर्स्ट लिस्ट जो जो है वही मेन है, ठीक है, इसी को आपको समझ के चलना है। तो यहाँ पे जो है वो ग्यारह स्टूडेंट्स का हुआ है, तो नौ स्टूडेंट्स को कुछ कुछ जो सीटें होंगी या हो सकता है सेकंड लिस्ट में या कुछ जो है वो कोटा के थ्रू। तो इस तरह का जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। आप जो है वो अपने कैटेगरी वाइज जो है वो अपना मार्क्स जो है वो देख सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आप लोग तैयारी करना, उतना जो है वो आपको टारगेट ज़रूर रखना होगा। चलिए गाइज हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन से जो है वो आपको डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए एडमिशन के टाइम। चलिए गाइज यहाँ पे ज़्यादा कुछ तो नहीं है, लेकिन देखिए यहाँ पे marksheet and original certificate of matric, यानी कि आपका मार्कशीट होना चाहिए, यानी कि आपका टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, और साथ ही जो है वो LLB का। इसके साथ जो है आपको सीएलसी और डीएलसी भी चाहिए और उसके साथ character certificate of the last course pass. कहीं से भी आपने पास किया होगा, यानी कि ग्रेजुएशन करके ऑफकोर्स ग्रेजुएशन करके आ रहे होंगे, LLB करके आ रहे होंगे, तो वहाँ से जो है वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको चाहिए होगा। कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो ओरिजिनल चाहिए होगा, ये आप लोग ध्यान में रखेंगे, और सीएलसी भी। For getting benefit of the reservation, देखिए अगर रिजर्वेशन में है तो आपको जो है यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर आप रिजर्व कैटेगरी में है तो वहाँ पे जो है वो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है वो लाना होगा, issue by the not less the rank of the S D O. S D O के रैंक के नीचे से आपको नहीं लाना है, एसडीओ के रैंक जो है वो अकॉर्डिंगली जो है वो आपका होना चाहिए, ठीक है। कॉपी ऑफ एडमिट कार्ड, जो एडमिट कार्ड ऑफ कोर्स अभी जो है एंट्रेंस देंगे और उसके जो है वो रिजल्ट भी आएगा, तो उसका जो है एडमिट कार्ड और साथ में जो है वो रिजल्ट आएगा, तो उसका भी रिजल्ट जो है वो आपको लगाना होगा, ठीक है। The student, the selected student are advised to keep photocopy of the all requisite documents. जितने भी डॉक्यूमेंट्स ऑफकोर्स आपको जो है वो फोटोकॉपीज जो है वो रखने होंगे, ताकि जो है वो आपसे फॉर्म जो आपको भरने को कहा जाएगा उसके जो है उसके साथ जो है वो आप लोग अटैच कर जाओगे। The place of counselling is Patna is university department of the law situated in the campus of Patna law college. जितना भी है जो आपका काउंसलिंग होगा Patna LAW COLLEGE के कैंपस में ही होगा, वहाँ पे वहाँ पे LLM डिपार्टमेंट है, वहीं पे जो है वो आपको जाकर सारी जो है वो डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट करना है और एडमिशन की प्रक्रिया को जो है वो आगे बढ़ाना है। आपको जो है एडमिशन करने के बाद जो है वो लिंक जनरेट होगा, उसके साथ जो है वो आपको अपने जो है वो पेमेंट कर देना है और पेमेंट की स्लिप जो है वहीं पे जमा कर देनी है। आपको जो है वो रोल नंबर वगैरह सब कुछ हो जाएगा। तो इस तरह का जो है वो एडमिशन प्रोसेस होगा और वो और इस तरह की जो चीज़ें हैं वो देखने को मिली। जितनी भी चीज़ें थी खासकर LLM के बारे में, एंट्रेंस होगा, फिर आपका कितना जो है वो CUT OFF वगैरह जाता है, तो आप लोग ध्यान में रखिए। जो भी स्टूडेंट जो आ रहे हैं उनको ऑल the best, आप जो है वो अच्छे मार्क्स जो, जो है वो स्कोर करें, एडमिशन लें। और साथ ही जो है LLB का फिलहाल अभी कुछ अपडेट नहीं। यहाँ कहा जा रहा था कि मिड ऑफ फरवरी से जो है वो कुछ अपडेट आ सकती हैं। देखिए कभी भी एंट्रेंस होगा तो वो आपको एक हफ्ते पहले जो है वो अनाउंस कर दिया जाएगा। तो अभी हो सकता है कि अभी अनाउंसमेंट नहीं हुई है अभी वीडियो बनाने तक, तो लेकिन अगर जब भी कुछ अपडेट है तो मैं आपको जरूर बता दूंगा। दो साल से यही हो रहा है कि जब भी एंट्रेंस होता है तो एक हफ्ते पहले जो है वो वो जो है वो आपको बता देते हैं कि आपका जो है इतने तारीख को जो है वो एंट्रेंस होने वाला है और दो, दो दिन पहले जो एडमिट कार्ड जो है वो इशू कर दिया जाता है। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, अपनी जो है तैयारी करते रहिए, क्योंकि कंपटीशन जो है वो काफ़ी टफ हो गया है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है वो फॉर्म भरे हैं और सीटें भी जो है वो कम हो गई हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो जो है वो आपको काफ़ी हेल्प किया हो। सो गाइस यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, bye bye, see you in the next one.